Hello and welcome back to my channel. मैं हूं अनिर्बान और मैं आज आप लोगों के सामने काल भैरव के मैसेजेस लेके आया हूं। जी हाँ, इस वीडियो में हम देखेंगे कि काल भैरव आपको क्या मैसेजेस दे रहे हैं, योगिनीज आपको क्या मैसेजेस दे रहे हैं। एक चीज़ मैं आज बोलना चाहता हूँ, ये रीडिंग छोटा सा होगा बट ये रीडिंग का एक बेसिक स्टोरी होगा। तो ये जो स्टोरी मैं बोलूँगा, ये हो सकता है कि ये पूर्णिमा से अमावस का जो ये जर्नी है इसके लिए, या फिर ये आने वाले महीने के लिए एक साइकिल हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये आने वाले साइकिल आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये रीडिंग को बहुत ध्यान से आप लोग सुनिए, एक एक पॉइंट को सुनिए। ये एक कंप्लीट इंट्यूटिव रीडिंग होगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक डिफरेंट किस्म के कार्ड्स है, तो देखता हूँ क्या मैसेजेस आते हैं आप सबके लिए। एंड ये रीडिंग जनरल हो रही है, तो जो जो चीज़ आपके साथ सिमिलैरिटीज मतलब आप लोगों को मिल जाएगा वही चीज़ों को ले लीजिएगा, जो जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट करेंगे वही चीज़ों को ले लीजिएगा, बाकी सारे चीज़ों को छोड़ दीजिएगा। तो चलिए इसी वक्त वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर भी कीजिए। अगर आप काल भैरव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा जय काल भैरव। ओके, तो चलिए फर्स्ट देख लेते हैं कि ये काल भैरव आपके लिए क्या मैसेजेस लेके आ रहे हैं। इस रीडिंग को डिफरेंट तरीके से हम लोग करते हैं। पहले हम क्या करते हैं, काल भैरव की ये जो मूर्ति है इसको हम यहाँ पे रख देंगे। इसके चारों ओर हम देखेंगे कि आपके लिए मैसेजेस क्या आ रहे हैं। इसी वक्त वीडियो को लाइक कर दीजिए। पहला मैसेज आ गया है योगा माया। ओके, पहला जोगिनी का मैसेजेस आ गया है। उसके बाद आए हैं माई पदा। ओके, ये इस साइड पे हम रख देंगे। उसके बाद दो कार्ड्स आए हैं, तीन कार्ड, गंगा पदा, उसके बाद आते हैं भवानी पदा, एंड उसके बाद आ रहे हैं वीरेंद्र पदा, एंड ये आपके हायर एनर्जी है। वाओ, ये कार्ड्स बहुत, ब्रह्मानी पदा, बहुत तेज एनर्जी के साथ ये कार्ड आए हैं। एंड लास्ट कार्ड इसमें आ रहे हैं सर्वमुखी प्रधान। तो यहाँ पे बात आते हैं एक क्रिएटिविटी का। देखिए काल भैरव जी आपको पहले ही बोल रहे हैं कि आप अभी आपके अंदर एक बहुत नए पावर आ रहे हैं। इस आने वाले साइकिल में आप जो भी मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो, जो भी कैंडल्स आप जला रहे हो, जो भी प्रेयर्स आप कर रहे हो, या फिर जो आपका पेन आपके लाइफ में है उस पेन से आप कुछ क्रिएट कर रहे हो, तो काल भैरव आपको बोल रहे हैं कि देखिए आप अपने डर को फेस कर रहे हो। आप में से बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए रहते हो, पैनिक अटैक्स आते हैं, कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि घर में कुछ बहुत टेंशन्स का माहौल है, और ये माहौल इसीलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं आप अभी भी उस माया में हो, उस योगा माया में हो, तो कहीं ना कहीं आपको अभी भी लगता है कि आप कुछ बढ़िया करोगे, आप कुछ बहुत बड़ा करोगे। कहीं ना कहीं नेम एंड फेम का थोड़ा सा ग्रीड आपके अंदर है, बट ये हम सबके अंदर ही है। तो भैरव आपको बोल रहे हैं कि देखिए ये जो ग्रीड है, ये जो हम लोगों के लाइफ में जो एक्सपेक्टेशंस है, ये एक्सपेक्टेशंस को आप अगर चैनलाइज करेंगे कि हाँ ठीक है, मैं हर रोज़ एक थोड़ा थोड़ा करके डेवलप होऊंगा या फिर थोड़ा थोड़ा करके मैं अचीव करूंगा, एक टाइम पे बहुत बड़ा कुछ अगर अचीव आप नहीं भी कर पाए तो भी ठीक है, बट एवरी डे आपके छोटे छोटे अचीवमेंट होना चाहिए। बट योगा माया आपको एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि देखिए अभी तक आप बहुत इमोशनल जर्नी में हो और इस इमोशनल जर्नी से आपको लेके जा रहे हैं एक डिफरेंट जर्नी में। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये जो माई पदा आपको बोल रहे हैं कि देखिए हम सबके अंदर एक एनिमल इंस्टिंक्ट होते हैं, हम सबके अंदर एक डिवाइन इंस्टिंक्ट होते हैं। तो कहीं ना कहीं आप जो जितना ज़्यादा आप बहुत मतलब जितना ज़्यादा एफर्ट्स डाल रहे हो उतना ही ज़्यादा आप नेगेटिव होते जा रहे हो। कहीं ना कहीं आपको योगिनी माँ एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि एक्सेप्ट करना होगा, खुद को एक्सेप्ट करना होगा। ये जो साइकिल है, इस साइकिल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको बाहर के दुनिया से डिस्कनेक्ट रहना है। जो भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस आप कर रहे हो, ध्यान से एक चीज़ आप नोटिस करोगे कि क्या आप मेडिटेट करते करते बहुत ज़्यादा दूसरे तीसरे चीज़ के बारे में सोच रहे हो, क्या आप प्रेयर करते करते आपका मन भटक जा रहे है, क्या आप एक टाइम पे बैठ के पूजा नहीं कर पा रही हो, फिर कोई काम ठीक से नहीं कर पा रहे हो। अगर यही चीज़ है तो मन को थोड़ा सा आपको ट्रेनिंग कराना होगा। कैसे? आपके स्लीपिंग साइकिल्स थोड़ा सा चेंज करना होगा, फूड हैबिट्स थोड़ा सा चेंज करना होगा, एक प्रॉपर बैलेंस आपको ले आना है अपने लाइफ में। स्पेशली अगर आप लोग नॉन वेज हो, मैं आपको वेजिटेरियन होने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बट ऐसे मैं देखा हूँ कि अक्सर आप जब बहुत सैड फील करते हो या फिर अक्सर आप जब बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड फील करते हो तो आपके क्रेविंग्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इस टाइम पे, खास करके इस टाइम पे अगर आप थोड़ा सा वेज खाना खाएंगे, थोड़ा सा लिक्विड डाइट फॉलो करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है। उसके बाद आते हैं ब्रह्मानी पदा एंड सर्ववती पदा। तो यहाँ पे एक ही चीज़ मैं देख सकता हूँ कि आप अपने यूनिवर्स में बहुत हाई एनर्जी क्रिएट कर रहे हो। क्या मैं बोला? आप अपने यूनिवर्स में, यानी कि आपका खुद का एक यूनिवर्स है, आप वहाँ पे एक अच्छे सोच के साथ, एक अच्छे मैनिफेस्टेशंस के साथ एक दुनिया बसाना चाहते हो। अब बात क्या होता है, क्यों मैंने बोला कि अपना यूनिवर्स, एक संस्कृत पे एक कहावत है और एक श्लोक है, वो है तत्समा वसी, यानी कि आप एक खुद ब्रह्मांड हो और इस ब्रह्मांड में यानी कि आपके यूनिवर्स में आप चाहते हो कि पॉजिटिव एनर्जी बने रहे, आप जैसे जैसे चाह रहे हो लाइफ में वो बने रहे, एक सुकून बने रहे, एक मेंटल पीस बने रहे। बट इसके लिए आपको मल्टी डायमेंशनल होना पड़ेगा। ये जो सर्ववती पदा जो आपको ये माँ आपको जो बोल रही है, योगिनी आपको बोल रहे हैं कि आप एक मल्टी डायमेंशनल पर्सन हो, आपके अंदर क्रिएटिविटी है, आप बहुत अच्छे तरीके से सोचते हो और दूसरे लोगों को जो मोटिवेट करते हो, लीड करते हो, ये एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से आप करते हो। कहीं ना कहीं आप अपने काम को बहुत अच्छे से समझते हो और बहुत अच्छे से फॉलो करने की कोशिश करते हो। बट आप में से अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो अभी बहुत ज़्यादा डर रहे हो, यानी कि आप सोच रहे हो कि आपको स्पिरिचुअली आगे बढ़ना है, लोगों को मदद करना है, या फिर आपके पर्टिकुलर हॉबीज़ को लेकर आगे बढ़ना है, लोगों को मदद करना है, या फिर आप समाज के लिए कुछ करना चाहते हो, या फिर आप कुछ करना चाहते हो अपने खुद के क्रिएटिविटी के साथ, बट वो चीज़ आप नहीं कर पा रहे हो। हो सकता है आपका डे टू डे जॉब या फिर अभी तक वो इनसिक्योरिटीज़ पे आप बंधे हो कि अगर मेरा जॉब चला जाएगा या फिर मेरा बिजनेस चला जाएगा तो मैं कैसे करूँगा। कहीं ना कहीं आप अपने क्रिएटिविटी को सैक्रिफाइस कर रहे हो क्योंकि आप लोग डर से आगे नहीं बढ़ पा रहे हो या फिर कोई पर्टिकुलर वर्स्ट सिचुएशंस को लेके चल रहे हो। ऐसे हो सकता है एक टॉक्सिक रिलेशनशिप, ऐसे हो सकता है एक टॉक्सिक जॉब, या फिर ऐसे हो सकता है कि सब कुछ जानते हुए भी आप एकदम म्यूट होके रह रहे हो। कहीं ना कहीं आपको जो मैसेजेस आ रहे हैं ये ब्रह्मानी पदा एंड सर्ववती पदा के तरफ से कि देखिए आपके अंदर बहुत ज़्यादा क्रेडिबिलिटी है और आप बहुत क्रिएटिव हो, बट आप ही खुद सब जगह से बंद करके बैठे हो, यानी कि नए नए लोगों से नहीं मिल रहे हो, कोई नए सोच लेके भी आगे नहीं जा पा रहे हो। मान लो कि आपको हमेशा एक हॉबी था कि आप लोगों के लिए कुछ करोगे। ऐसा हो सकता है कि आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हो, या फिर आप एक ब्लॉगिंग करना चाहते हो, या फिर आप एक लिप सिंकिंग करना चाहते हो, या फिर आप हीलिंग करना चाहते हो, टैरोट करना चाहते हो। बट आपका पहला डर आ रहा है कि अगर मैं टैरोट करूँ तो उन इतने लोगों के नेगेटिव एनर्जी में कैसे हैंडल करूँगा, या फिर टैरोट करने के बाद अगर मेरे पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हो गया तो, या फिर लोगों को हील करने के बाद मेरे पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम हो गया तो। हालांकि ये अगर होता भी है तो आपको एक प्रॉपर वे में ट्रस्ट बरकरार रखना है। देखिए हम लोग हीलर्स हैं और हमारे ज़िंदगी आसान नहीं होता है क्योंकि हम लोगों को हील करते हैं तो लोगों के नेगेटिविटीज़ हमारे लाइफ में आते हैं और हम इस चीज़ को क्लीन करते हैं और रिसाइकल करते हैं। तो कहीं ना कहीं कौन करता है, क्या मैं करता हूँ, क्या आप करते हो, ये ऊपर में जो है वो करते हैं। तो आपके जो हायर फोर्स है, आप किसी भी रिलीजन में क्यों ना हो, यहाँ पे साफ बता है कि मतलब यहाँ पे साफ आपको बताया जा रहा है कि देखिए आप कोई नहीं होते हो, आप सिर्फ एक पेबल हो, एक बीच समुद्र के सामने जो मतलब जो सी बीच है उसमें आप एक छोटा सा पत्थर हो। तो आपको करवाया जाएगा, आपको बोला जाएगा, आपको ऑर्डर दिया जाएगा। कहीं ना कहीं यूनिवर्स भी आपको बोल रहे हैं, साइन दे रहे हैं। अभी वक्त है कि आपको अपना इंट्यूटिव एबिलिटीज़ के साथ आगे बढ़ने का है। अगर ये वीडियो आप देख रहे हो और अगर आप एक साइकिक हो, अगर आपको भी पता है कि आपके अंदर साइकिक एबिलिटीज़ है, तो आपके यूनिवर्स बोल रहे हैं कि इसको लेके कुछ करिए। आप भी अपने स्पिरिचुअल डिस्कशंस करिए, लोगों के सामने जाके हेल्प कीजिए, मदद कीजिए। आपको आइडिया नहीं है कि कितना लोगों को आप मदद कर सकते हो। आप एक प्रॉपर लीडर हो, आपके अंदर वो क्षमता है, आपके अंदर भगवान Vishnu ji, Maheshwar and at the same time Brahma ji का आशीर्वाद है। बट अभी भी अगर आप वन डायमेंशनल चलोगे कि नहीं मेरे तो सिर्फ एक सिंपल लाइफ चाहिए भाई, मैं उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लाइफ में नहीं जाऊंगा, या फिर मैं अगर जाऊंगा तो वापस नहीं आ पाऊंगा, क्या होगा क्या पता नहीं चल रहा है, तो आप गलत कुछ कर रहे हो। क्योंकि आपकी हॉबीज़ कुछ अलग है और आप खुद को कुछ अलग बना के बैठे हो, जो चीज़ में आप हैप्पी भी नहीं हो रहे हो, और इसीलिए शायद आपको कोई जॉब या फिर कोई पर्टिकुलर कंपनी में कोई स्टेबिलिटी नहीं मिला है, क्योंकि आपको पता है कि आप एक बॉन्ड साइकिक पर्सन हो, आपके पास इंट्यूटिवनेस है, बट करियर कैसा होगा, अनस्टेबल इनकम रहेगा, ये सब सोच में आप इतना ज़्यादा बैठे हो कि आप आगे नहीं जा पा रहे हो। कहीं ना कहीं गंगापदा आपको ये भी बोल रहे कि दुनिया से कनेक्ट करना होगा। आप घर में बैठे हो या फिर बाहर नहीं निकाल रहे हो, मतलब निकालते हो, या फिर लोगों से बात नहीं करते हो, या फिर कहीं ना कहीं प्यार या फिर पर्सनल लाइफ लेके इतना ज़्यादा बिजी हो कि ये भूल गए हो कि आप सब कुछ मैनिफेस्ट कर सकते हो। कहीं ना कहीं आप अपनी क्रिएटिविटी को भूल गए हो, कहीं ना कहीं आप एक डिफरेंट पर्सन में बदल गए हो। आप पहले कुछ अलग पर्सन थे और एक डिफरेंट पर्सन में बदल गए हो। इस पर सुधार लेके आना होगा। कहीं ना कहीं भवानी पदा आपको बोल रहे हैं कि आपको कुछ कुछ अटैचमेंट्स जो बहुत हेल्दी नहीं है, इसको आपको डिटैच करना है। स्पेशली मैं देख सकता हूँ कि सेक्सुअल एलिमेंट्स, ऐसा हो सकता है कि आपको बहुत लोनलीनेस महसूस हो रहे हैं, सेक्सुअल अर्जेस महसूस हो रहे हैं, तो इस चीज़ को कंप्लीटली कट ऑफ कीजिए। कैसे? तभी आप अपने वासना या फिर कामना को कंट्रोल कर सकते हो जब आप खुद इस चीज़ को मन से रिमूव करोगे। तो यानी कि मैं बोल रहा हूँ कि मान लो आपको पता है कि फिजिकल इंटीमेसी बुरी चीज़ है, एडल्ट्रेटेड चीज़ें बुरी चीज़ है, तो मैं नहीं देखूंगी या फिर नहीं देखूंगा, बट ये चीज़ आपको पता है, ये आपके रियलाइजेशंस नहीं है। तो मन से जब भी कुछ ऐसे एडल्ट्रेटेड चीज़ आप देख रहे हो तो वो चीज़ हिट कर रहा है। और यहाँ पे भवानी पदा आपको बोल रहे हैं कि जो भी चीज़ें हैं उस चीज़ को पहले देखो, देख के उसको कट ऑफ करो। ऐसे बिना नहीं मैं नहीं देखूंगी, देखूंगी तो खराब हो जाओगे, ऐसे सोच लेके मत जाया करो। आप चीज़ों को महसूस करो, उसके बाद बोलो नहीं मेरे को ये नहीं चाहिए, मेरे को ये पसंद नहीं है। सो कहीं ना कहीं आपको जो चीज़ से आप अवॉइड कर रहे हो, आप अपने उस डर को फेस करना होगा और फेस करने के बाद उस डर को कट ऑफ करना होगा। एंड आखिर में आता है वीरेंद्र प्रदा, आप अपने फियर को चेज कर रहे हो एंड फियर को कट ऑफ कर रहे हो। कहीं ना कहीं आप एक कंप्लीटली नए पर्सन में बदल जा रहे हो, आपकी कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जा रहा है, जो गोल आप चेज कर रहे हो वो गोल आप अचीव करोगे। जो मेंटल माइंडसेट आपका इतना ज़्यादा नेगेटिव पे चला गया था वो बहुत पॉजिटिव एक मोमेंटम गेन हो रहा है। खास करके अगर नए जॉब या फिर पर्टिकुलर कोई नए गोल को अचीव करना चाहते हो, या फिर रिसेंटली मैनिफेस्ट किए हो, कैंडल बर्न किए हो, या फिर किसी को बोल के कुछ किए हो, या फिर कोई साइकिक एक्टिविटी किए हो कोई स्पेल को रिमूव करने के लिए, या फिर कोई नए ब्रेक थ्रू के लिए, या फिर कोई मनी स्पेल या फिर किसी जॉब के लिए अगर आप स्पेल किए हो, या फिर कोई पर्टिकुलर देवी को, देवी माँ को या फिर अल्लाह को आप कुछ बोले हो तो डेफिनेट, या फिर आपके डेटी को, महादेव को बोले हो, काल भैरव को कुछ बोले हो, तो यहाँ पे आपका वो ब्रेक थ्रू आ रहा है। अगर आपके घर हॉन्टेड रहे हैं या फिर वास्तु दोष रहे हैं या फिर आपके घर में कोई बहुत गुप्त शत्रु आपको बहुत परेशान किए थे, तो वहाँ से आपको छुटकारा मिल रहा है, एक न्यू बिगिनिंग आपको मिल रहा है। और ये कब हो सकता है, यहाँ पे देख सकता हूँ विद इन 30 डेज के अंदर आपको एक प्रॉपर एकदम प्रॉपर ब्रेक थ्रू आपको मिल जा रहा है, क्योंकि आज है 11 अप्रैल एंड ये आ रहा है 10th। सो कहीं ना कहीं नेक्स्ट 10th मई के अंदर आप एक रिफाइंड पर्सन में बदल जाएंगे। यहाँ पे आपको सिर्फ जो करना है, खुद को अकेला मत सोचिए, क्रिएटिविटी के बारे में सोचिए, ट्राई कीजिए कुछ चीज़ें। एक ही टाइप के वन डायमेंशनल लाइफस्टाइल नहीं चलेगा, थोड़ा सा लोगों के साथ बात कीजिए, हट के कुछ कीजिए, कंफर्ट जोन से आगे आके कुछ कीजिए, आपके टफेस्ट साइकिल खत्म हो रहा है। एंड ये जो ट्रांसफॉर्मेशंस आ रहा है, ये जो इंट्यूशंस आपको बोल रहे हैं उसको सुनिए, आप डिसअपॉइंट नहीं करोगे किसी को एंड आपको सक्सेस मिलेगा। इसी के साथ इस रीडिंग को कल ख़त्म कर रहा हूँ। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए जितना हो सके एंड हैशटैग दीजिए tarot Anirban and comment section में लिख दीजिएगा जय Kal Bhairav. All the very best, bye bye, take care. Please subscribe my channel and subscribe my Instagram channel too, which is Tarot Anirban. Bye bye.